40 गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के अगेंस्ट जो है वो एक्शन लिया गया है। आपको बता दें कि 40 एम्प्लॉय ने जो है वो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन की है। जैसे ही मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को लगाया गया था, वैसे ही तमाम आपको बता दें कि एम्प्लॉयज को ये कहा गया था कि जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं वो किसी भी तरह की कोई वायलेशन जो है वो नहीं करेंगे जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के दायरे में आती है। यहाँ पर एक एक दो दो करते करते कुल मिलाकर 40 गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं जिनके खिलाफ आपको बता दें स्ट्रिक्ट एक्शन लिया गया है। इससे पहले भी हमने आपको खबर दी थी, लेकिन 40 का आंकड़ा बहुत बड़ा है क्योंकि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन जिन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ने की है, बहुत सख्ती से बताया गया था कि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, आप मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन जो है वो नहीं कर सकते हैं। आपको बता दें कि इनमें से कुछ जो है वो पॉलिटिकल रैलीज का हिस्सा बने और कुछ जो है वो अलग अलग तरीके से उन्होंने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन की है। जिसमें से खबर जब मैं आपको बता रही हूँ उसके साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि बताया जा रहा है कि सबसे ज्यादा एम्प्लॉयज जो है वो कश्मीर के हैं और उससे कम जो है वो राजौरी के हैं जिन्होंने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन की है। हालांकि अभी ये शुरुआती जांच थी जिन्हें मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के दायरे के अंदर जो है उनकी जॉब से सस्पेंड किया गया है। इनमें से चार एम्प्लॉय ऐसे हैं, एक को डिसएंगेज किया गया और बाकी के बात करते हैं उन पर जो है इंक्वायरी चल रही है। हालांकि इलेक्शन जो है वो आकर चार जून को उनका रिजल्ट भी आ जाएगा, लेकिन मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन करने वाले गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के खिलाफ जो है वो सख्ती से जांच की जाएगी और जांच करने का कारण यही होगा, क्या ये किसी पॉलिटिकल पार्टी के इन्फ्लुएंस में आकर इन्होंने ऐसा किया या क्या ये अंदर से किसी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करते थे, क्या किसी पॉलिटिकल पार्टी ने इन्हें किसी कोई पेशकश की है, क्या किसी पॉलिटिकल पार्टी से ये अंदर से जुड़े हुए हैं। इन सब चीजों को लेकर जो है वो यहाँ पर, लेकिन सबसे ज्यादा एम्प्लॉयज जो है बात हैरान करने वाली है कश्मीर से है और उससे कम की अगर हम बात करें वो एम्प्लॉयज जो है वो राजौरी से है। जब आपको ये भी बता दें कि आपको साफ तौर पर कहा गया था इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि जब जम्मू और श्रीनगर में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, बता दिया गया था कि अब मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो लग चुका है और मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो इलेक्शंस के दौरान लगता है, जिसमें आपको कोई भी ऐसी गाइडलाइन का जो है वायलेशन नहीं करनी, यानी आपको पूरी एसओपीज का पालन करना है। लेकिन इलेक्शन कमीशन की बात करते हैं और इलेक्शन डिपार्टमेंट ने एक डाटा दिया है जिसमें कहा है कि चालीस गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को जो है वो वायलेशन के मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन के लिए जो है उनके ऊपर कार्रवाई हो रही है। सबसे बड़ी बात है कि इन चार एम्प्लॉयज को सस्पेंड किया गया है, एक, एक पर डिसिप्लिनरी एक्शन जो है वो किया जा रहा है और बाकी की अगर बात करते हैं यानी दो पर डिसिप्लिनरी एक्शन कि जो भी यहाँ पर एम्प्लॉयज हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय वो किसी भी पॉलिटिकल रैली का हिस्सा नहीं बनेंगे, किसी भी तरह पर व्हाट्सएप पर चैट पर या किसी भी तरह से किसी की कोई मुहिम लंबी चलने वाली है। और चार को जो है यहाँ पर सस्पेंड किया गया है और 40 गवर्नमेंट एम्प्लॉय जम्मू कश्मीर से ऐसे हैं जिनके ऊपर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन को लेकर जो है यहाँ पर उनके खिलाफ जो है मुकदमा चलेगा और उनको जो है ये भी बताना होगा कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, क्या उन्हें कोई पॉलिटिकल पार्टी बेनिफिट देती है या वो किसी पॉलिटिकल पार्टी से जुड़े हुए हैं, या आपको साफ तौर पर यही होगा आखिर में पॉलिटिकल पार्टी के लिए जवाब देना होगा कि वो किसी पॉलिटिकल रैली का हिस्सा क्यों बने थे। तमाम खबरों की जिस तरह से बात करते हैं आप देखते रहिए Jammu Bulletin न्यूज। खबर को फॉलो और जिस तरह से बात करते हैं चैनल को फॉलो और लाइक करना ना भूलें।